एकदम रसीले और जो मुंह में जाते ही घुल जाते हैं ना, आज हम वही काले Gulab Jamun की रेसिपी बनाएंगे। इसे आप घर पे बड़ी ही आसान तरीके से बना सकते हैं और यकीन मानिए आप दुकान से लाना भूल जाएंगे अगर आप एक बार इसे घर पे बना लेंगे। एकदम परफेक्ट kala jamun बनाने के लिए आप इस वीडियो को पूरा देखें और सारे स्टेप्स को ऐसे ही फॉलो करें। आपके Gulab Jamun भी एक ही बार में एकदम परफेक्ट बनेंगे। काले Gulab Jamun बनाने के लिए सबसे पहले हम चाशनी तैयार कर लेते हैं। दो cup आपको चीनी लेनी है। चीनी आप सीधा पैन में डाल दें। चीनी आपको ज़्यादा ही लेनी है, मतलब दो cup तो लेनी ही है क्योंकि ये जो चाशनी है ज़्यादा बनेगी, तो उसी के हिसाब से हम पानी लेंगे। कोई भी cup या कटोरी सेट कर लें जिससे आप माप सकें चीनी और पानी को। अब आपने दो cup इस तरह से चीनी ली है तो तीन cup आपको पानी लेना है। तीन cup पानी आप इसमें ऐड करें। चीनी से ज़्यादा हमने पानी इस्तेमाल किया है क्योंकि ये जो चाशनी है पतली होती है, हमें थिक चाशनी नहीं बनानी है। इसी में हम डाल देते हैं दो इलायची खोल के। आप चाहें तो इलायची का पाउडर भी डाल सकते हैं या फिर इसकी जगह पे केवड़ा एसेंस भी डाल सकते हैं। साथ ही में मैंने थोड़ा सा केसर भी डाल दिया है ताकि इसका कलर और खुशबू और रंग दोनों बहुत ही अच्छा आ जाएगा। तो आपने देखा हमने इलायची और ये जो केसर है खुशबू के लिए डाला है। काफ़ी अच्छी हमारी चाशनी तैयार होती है, इससे आपकी चाशनी में स्वाद आ जाता है। फिर इस तरह से आपके Gulab Jamun जो हैं, हमारे काले Gulab Jamun भी हैं, उनमें भी स्वाद आ जाएगा। अच्छे से मिक्स कर लें ताकि ये जो चीनी है घुलना शुरू हो जाए। जैसे ही चीनी घुल जाएगी उसके बाद आपको दो तीन मिनट के लिए इसे पका लेना है। एक या दो तार की कोई चाशनी नहीं तैयार करनी है, बस हल्की सी एक थिकनेस आ जानी चाहिए, इतनी चाशनी तैयार करनी है। आप देख सकते हैं दो तीन मिनट बाद मैंने चाशनी को पका लिया। फिर आपको डाल देना है हल्का सा नींबू का रस। नींबू का रस हम इसलिए डाल रहे हैं ताकि हमारी जो चाशनी है वो बिल्कुल भी जमे नहीं। नींबू का रस डालने से हमारी चाशनी खट्टी बिल्कुल नहीं होगी, बस इसे हम इसलिए डाल रहे हैं ताकि चाशनी जमे नहीं हमारी। तो आपको हल्का सा ही नींबू का रस डालना है इसमें। तो ध्यान रखें चाशनी को हमें ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है। गैस को मैंने बंद ही कर दिया है, इसे हम साइड में रख देते हैं। चाशनी हमारी तैयार हो चुकी है। चाशनी तैयार करने के बाद हम डो तैयार कर लेते हैं। डो बनाने के लिए आपको सबसे पहले Paneer को घिस लेना है। 50 ग्राम Paneer है। अब सारी चीज़ें आपको हिसाब से ही लेनी है, इस बात का ध्यान रखें। ऐसा नहीं है कोई चीज़ ज़्यादा कर दें कोई चीज़ कम कर दें, ऐसा बिल्कुल नहीं करें। हम यहाँ पे 250 ग्राम मावा यानी खोया ले रहे हैं, तो उसी के हिसाब से यहाँ पे हमने 50 ग्राम जितना Paneer लिया है। अच्छा, Paneer जो है आपका ज़्यादा वाटरी वाला नहीं होना चाहिए, यानी उसमें ज़्यादा पानी नहीं होना चाहिए, ड्राइनेस रहनी चाहिए Paneer के अंदर। और जितना अच्छा आपका मावा और Paneer होगा उतने ही अच्छे आपके ये काले Gulab Jamun बनेंगे। तो इस बात का ध्यान रखें, मावा और Paneer अच्छी क्वालिटी का लें। आपने देखा Paneer को हमने एकदम बारीक सा ग्रेट कर दिया, घिस दिया है। अब आपको इसको मसलना होगा हाथों से। मावा आपको अभी नहीं डालना है, पहले Paneer को एकदम आपको स्मूथ कर लेना है मसल मसल के।
हथेली की मदद से आप इसे ऐसे मसल सकते हैं। इससे क्या होगा, Paneer में स्मूथनेस आ जाएगी। अभी आपको ये काफ़ी ड्राई दिख रहा है, ये चूरा चूरा सा दिख रहा है। धीरे धीरे ये बाइंड होने लगेगा, जैसे जैसे ये स्मूथ होने लगेगा। ये देखिए, Paneer आपका अच्छे से बाइंड हो रहा है, बिल्कुल स्मूथ हो चुका है। इसी तरह का आपको Paneer कर लेना है। तो जब तक Paneer इस तरह से ना हो जाए तब तक आप इसे मसल लें। इसके बाद हम इसमें मावा डालना शुरू करते हैं। तो Paneer हमारा तैयार हो चुका है। अब आपको इसमें मावा डालना है। मावा आप यहाँ पे 250 ग्राम लें। तो जैसे कि मैंने पहले ही बताया था, 250 ग्राम मावा है, 50 ग्राम Paneer है। इस मेज़रमेंट का ध्यान रखें। मावा भी आपको एकदम सॉफ्ट वाला लेना है इस तरीके से। ये देखिए, ज़्यादा हार्ड मावा नहीं होना चाहिए। मावा को आप क्या करें, इस तरह से क्रम्बल कर लें पहले। इससे क्या होगा, हम मावा को आसानी से मिला सकते हैं Paneer के साथ में। तो पहले आप इसे ऐसे अलग-अलग कर लें, क्योंकि हमें मावा को ज़्यादा मसलना नहीं है, नहीं तो हमारे हाथों की हीट की वजह से मावा अपना ऑयल या घी रिलीज़ कर देगा। हमारे हाथों की हीट की वजह से क्या होता है, इनमें कभी-कभी घी रिलीज़ हो जाता है मावा के अंदर। तो आप क्या करें, फ्रिज में से निकाल के ही इस्तेमाल करें। इससे हमारे जो हाथों की हीट जाएगी, उससे इसका ऑयल रिलीज़ नहीं होगा या घी रिलीज़ नहीं होगा, जिसकी वजह से आप मावा को हैंडल कर सकते हैं। Paneer और मावा को आप फ्रिज से निकाल के ही यूज़ करें इमीडिएटली। अब आपको क्या करना है, मावा को बिल्कुल भी मसलना नहीं है। Paneer के साथ में आप धीरे-धीरे मिक्स करें। ये देखिए, Paneer के साथ में मावा अच्छे से मिक्स हो गया है, बिल्कुल भी मसले नहीं इसे। बहुत आराम से काम करें मावा के साथ में। Paneer और मावा अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। अब आपको इसमें मैदा डाल देना है आधा cup. ध्यान रखिए, हम नाप से ही ले रहे हैं सारी चीज़ें, तो आधा cup आपको मैदा लेना है। मैदा आप ऐसे नहीं डाले डाले डायरेक्टली, पहले आप इसे अलग-अलग कर दें, क्योंकि बाद में हम कोई लिक्विड नहीं लेने वाले हैं। इसी में अच्छे से इसे बाइंड कर लेंगे मैदा को। आप देख सकते हैं, थोड़ा सा इसे अलग-अलग करें, क्रम्बल कर लें, उसके बाद आपको इसमें मैदा डाल देना है। ये देखिए, मैदा ऐसे ही डालें, उसके बाद आपको दूध या पानी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। फिर आपको इसमें डाल देना है थोड़ा सा Baking powder, बिल्कुल एक चुटकी जितना। ये देखिए, बिल्कुल नाप से आप एक चुटकी निकाल लें Baking powder और इतना ही लें, इससे ज़्यादा बिल्कुल नहीं लेना है, बिल्कुल नाम के लिए लेना है। अच्छे से आपको इनको मिक्स कर देना है। ध्यान रखें, हमें मसलना बिल्कुल नहीं है, धीरे-धीरे आपको मिलाना है बस। हमें यहाँ पे दूध या पानी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर आपने सारी चीज़ें एकदम हिसाब से ली हैं तो आपको बिल्कुल ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो आप देख सकते हैं, मुझे यहाँ कोई ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है। आप धीरे-धीरे ऐसे ही मिक्स कर लें। ये देखिए, हमारा स्टिफ सा डो तैयार हुआ है। ये जो हमारे Gulab Jamun का डो होता है ना, इसी तरह से तैयार होता है। ज़्यादा कोई स्मूथ नहीं होता है, हल्का सा उसमें रूखापन, ड्राईपन रहता ही है। इसी तरह का आपको तैयार करना है डो। डो जब तैयार हो जाएगा उसके बाद आप इमीडिएटली इसके काले Gulab Jamun बनाना शुरू करें। तो थोड़ा सा स्मूथ कर लिया मैंने, उसके बाद हम इसके टुकड़े निकाल लेते हैं। तो जितने बड़े साइज़ के आपको जामुन चाहिए उस हिसाब से आप पीसेस निकाल लें।
तो ना तो मैं बहुत ज़्यादा बड़े बना रही हूँ और ना ही बहुत ज़्यादा छोटे, एकदम मीडियम साइज़ के हम बनाएंगे। और इसे हाथों पे पहले आप स्मूथ कर लें, जितना भी आपने पोर्शन लिया है काले Gulab Jamun का, उसके बाद आप इसे हाथों पे रोल कर लें। अब आपके Gulab Jamun पे या काले जामुन पे क्रैक्स नहीं पड़ने चाहिए। अगर क्रैक्स आ रहे हैं तो वो दिखने में अच्छे नहीं लगते हैं, तो ध्यान रखें क्रैक्स नहीं होने चाहिए। ये देखिए, आप इसे ऐसे स्मूथ कर लें हाथ पे पहले, उसके बाद आप इसे गोल कर लें हाथों पे। बहुत ही आसान है इसे बनाना। पहले आप इसे स्मूथ करें, उसके बाद इसे राउंड शेप दे दें। अगर आप इसे और भी सुंदर शेप देना चाहते हैं तो मैं आपको एक और तरीका बताती हूँ जो हलवाई भी फॉलो करते हैं। आप क्या करें, एक फ्लैट सरफेस पे अपने हाथों को इस तरह से रोटेट करें। ये देखिए, इस तरह से और भी अच्छे से गोल सुंदर सी शेप में आ जाएंगे और बिल्कुल ये क्रैक फ्री बनेगा। ये देखिए, और बहुत ही ईजी हो जाता है इस तरीके से। ये देखिए, हमारा ये जामुन तैयार हो चुका है, गोल सा एकदम। सारे हमने काले Gulab Jamun तैयार कर लिए हैं। तो इन्हें हम फ्राई करना शुरू करते हैं। फ्राई करने के लिए तेल आप गरम कर लें। आप घी भी ले सकते हैं या तेल ले सकते हैं। तेल या घी दो जो भी ले रहे हैं आपको ज़्यादा ही लेना है। ऐसा नहीं सोचिए कि थोड़े से ही तो Gulab Jamun बना रहे हैं तो कम ले लें, बिल्कुल नहीं, आपको ज़्यादा ही लेना है तभी अच्छे से फ्राई हो सकेंगे। और एक बात का और ध्यान रखें कि आप ऑयल या घी जो भी ले रहे हैं वो ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, हल्का गर्म रहना चाहिए और हल्के गर्म ऑयल में ही आपको ये जामुन डाल देने हैं। ये देखिए, आप देख सकते हैं तेल का जो टेम्परेचर है ज़्यादा गर्म नहीं है, हल्का सा ही गर्म है। हमें इन्हें अंदर तक अच्छे से सेकना होता है, फ्राई करना होता है, तो इन्हें हम लो फ्लेम पे ही सेकेंगे, इस बात का भी ध्यान रखें। ऐसा नहीं करें कि एकदम हाई फ्लेम पे आप हाई तेल पे डाल दें, वो ऊपर से तो सिक जाएंगे लेकिन अंदर से कच्चे रह जाएंगे। और चम्मच की मदद से आप तेल को हल्का सा हलचल कर दें इस तरह से। इससे क्या होगा, तेल में हलचल बनी रहेगी ना, तो ये बेस में जाके चिपकेंगे नहीं। आप देख सकते हैं, आपको इनको Gulab Jamun को बिल्कुल नहीं छेड़ना है, ना ही इनको स्पून से हिलाना है, क्योंकि इस टाइम पे बहुत ही डेलिकेटेड हो जाते हैं जैसे ही आप ऑयल में डालेंगे। तो इन्हें आपको बिल्कुल टच नहीं करना है, बस स्पून की मदद से आप क्या करें, हल्का सा तेल में ही हलचल कर दें ताकि ये जो जामुन है नीचे जाके बिल्कुल भी चिपके नहीं इस तरीके से। अगर आप शुरू में ही ऐसा कर देंगे तो इनकी नीचे जाके चिपकने की संभावना बिल्कुल कम हो जाएगी। आप देख सकते हैं ये सिकना शुरू हो गए हैं। जैसे जैसे फ्राई होंगे ना, फ्लोट होके ऊपर आ जाएंगे। बस आपको स्पून नहीं लगाना है इन पे, इस बात का ध्यान रखें। एक देखिए ऊपर भी आ गया है, तो बस इन्हें फ्राई हो जाने देते हैं अभी। अब हम निश्चिंत हो गए हैं क्योंकि ये अच्छे से फ्राई हो गए हैं। ये देखिए अपने आप ही ऊपर आने लगे हैं और जैसे ही ये ऊपर आ जाएंगे थोड़ा सा इनका स्ट्रक्चर बन जाएगा कि आप इन्हें हिला सकते हैं। तो आप हल्के हल्के हिलाना शुरू कर सकते हैं इस तरीके से, ताकि ये हर तरफ से अच्छे से फ्राई हों। ध्यान रखें, आप जब Gulab Jamun का प्रोसेस करें फ्राई करते समय, उस टाइम पे आपको खड़े ही रहना है क्योंकि आपको इन्हें अच्छे से फ्राई करना होगा हर तरफ से। ये देखिए, अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो एक तरफ से जल्दी ब्राउन हो जाएंगे और एक तरफ से वाइट रह जाएंगे, तो फिर इनको बैलेंस करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तो इस तरीके से आप चलाते रहें ताकि ये हर तरफ से अच्छे से फ्राई हो जाए। छोटे स्पून का इस्तेमाल करें इन्हें फ्राई करने के लिए।
आप देख सकते हैं इस टाइम पे इन पे ऐसा कलर आ गया है जैसे Gulab Jamun का कलर होता है, पर हम यहाँ पे काले Gulab Jamun बना रहे हैं तो इन्हें और सेकना होगा हमें। आपने देखा पूरे प्रोसेस में ऑयल का जो टेम्परेचर है हल्का ही रखा है और ये सिक भी अच्छे से रहे हैं। हल्के आंच पे ही आपको इनको सेकना है। अभी आप देखिए और डार्क हो गया है, मैं आपको हर स्टेज पे दिखा रही हूँ, लेकिन हमें इससे भी डार्क करना है। अगर आपको जैसा कलर पसंद आ रहा है, आपकी इच्छा है, आप इसे चाहे तो निकाल सकते हैं, लेकिन आपको एकदम ऑथेंटिक काला वाला Gulab Jamun चाहिए तो आप इन्हें इतना तो सेकें ही। ये देखिए, वैसे तो लोग बहुत और काला भी कर देते हैं पर वो उतना अच्छा नहीं लगता है। आप देखिए इसमें और डार्कनेस आ जाएगी जैसे जैसे हम निकालेंगे। ये कितना डार्क हो गया है आप देख ही सकते हैं। काले Gulab Jamun में और Gulab Jamun में यही फ़र्क होता है कि जो काले Gulab Jamun की ऊपर की सतह होती है ना, वो थोड़ी हार्ड होती है Gulab Jamun से। बस यही एक फ़र्क है और टेस्ट का भी थोड़ा फ़र्क आएगा जब आप इसे खाएंगे। हमने इसे डायरेक्टली चाशनी में डाल दिया और चाशनी में डालने के बाद इसे आप दो मिनट के लिए पकाएं सिर्फ, फिर इसको चाशनी में ही रखा रहने दें और रूम टेम्परेचर पे ही ठंडा होने दें। दो तीन घंटे के लिए आप इसे ढक सकते हैं ताकि क्या हो, इसमें जो है चाशनी अंदर तक एब्जॉर्ब हो जाए हमारे Gulab Jamun या काले Gulab Jamun में। आप देख सकते हैं दो तीन घंटे बाद मैं आपको दिखा रही हूँ, ये बहुत ही जल्दी चाशनी को पी गए हैं क्योंकि चाशनी हमने एकदम पतली बनाई थी जिसकी वजह से वो जल्दी एब्जॉर्ब कर लेते हैं। अब बारी है इनके टेस्ट की। ये देखिए मैं आपको खोल के दिखा रही हूँ, अंदर तक चाशनी को इन्होंने अच्छे से पी रखा है और ये एकदम सॉफ्ट बने हैं, मतलब मुंह में डालेंगे आप, आपको पता ही नहीं चलेगा ये नीचे चले जाएंगे। ये इतने ज़्यादा मुंह में जाते ही घुल जाते हैं। अगर आपको आज की ये काले Gulab Jamun की रेसिपी पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। फिर मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ।